देखिए G20 का समय है अलग-अलग देशों से यहाँ लीडर्स आ रहे हैं और आज सुबह एक बहुत गंभीर मामला उठाया गया है दो financial newspapers में दुनिया के जो मशूर financial newspapers हैं यह guardian newspaper है इसमें साफ लिखा है जो मोदी-linked अदानी family secretly invested in owned shares document suggest मतलब एक परिवार जो मोदी जी के बहुत करीब है उसने अपने शेर में अपना पैसा इंवेस्ट किया पैसा इंवेस्ट किया शेर शेर प्राइस को इंफलेट करने के लिए दूसरा यहां financial times अगबार है इसमें लिखा है hidden investors and a secret paper trail और यह guardian की अंदर का page है wealthy Indian family with links to modi invested in owned shares मतलब वन बिलियन डॉलर हिंदुस्तान से अदानी जी की company के network के थ्रू अलग-अलग किया और उस फाइदे से हिंदुस्तान का जो infrastructure है जो अदानी जी airports खरीद रहे हैं पोर्ट्स खरीद रहे हैं अभी यहां धरावी में शायद उनको बड़ा project मिला है तो यह सब जो हिंदुस्तान के जो assets है जो पुंजी है जो अदानी जी खरीद रहे हैं वो इस पैसे से share price को inflate करके खरीद रहे हैं तो यह सवाल उन्होंने उठाया है उन्होंने कहा है कि उनके पास सबूत है paper trail है internal emails है documents है तो सबसे पहले सवाल उठता है यह जो पैसा use किया जा रहा है यह किसका है यह अदानी जी का है या यह किसी और का है और अगर किसी और का है तो वो किसका है यह सबसे पहला सवाल है दूसरा सवाल है कि इस काम को करने के लिए mastermind विनोद अदानी जी है जो उनके भाई है गौतम अदानी जी के भाई है मगर उनके साथ उ एक का नाम नसिर अली शबान अली और दूसरा चैंग चूंग लिंग चैंग चूंग लिंग चाइना का है तो दूसरा सवाल ये उड़ता है कि जब अधानी जी हिंदुस्तान का इंफरेस्ट्रक्ट्टर करीदे जा रहे हैं तो ये जो चैनीज नैशनल है ये इसमें कैसे involved है इसका क्या role है इसने क्या किया ये थाबित होना चाहिए ये दूसरा सवाल और ये जो foreign nationals हैं ये हिंदुस्तान की share market को कैसे manipulate कर रहे है ये सवाल क्यों नहीं पूछा जा रहा है national security का मामला है अदानी जी defense में काम करते हैं infrastructure में काम करते हैं airport sports में काम करते हैं तो ये जो दो foreign nationals है खासतोर ये जो Chinese आदमी है Chang Chung Ling इसका क्या role है ये दूसरा सवाल और तीसरा सवाल जो SEBI का investigation हुआ था जिसने clean chit दी जिस व्यक्ती ने investigation किया और जिसने clean chit दी आज वो अदानी जी का जो channel है NDTV उसका director है तो मतलब ये एक network है इसमें आपको institutional capture दिख रहा है SEBI का chairman clean chit देता है और उसको एकदम बाद अदानी जी की company में director बन जाता है international मामला है stock market वो inflate किया जा रहा है और उस inflate करने के बाद उससे हिंदुस्तान के assets खरीदे जा रहे हैं तो सवाल ये उठता है इसके बारे में प्रधान मंतरी कुछ क्यों नहीं कर रहे हैं शान्त क्यों है यहाँ पे foreign newspaper ने साफ कहा है wealthy Indian family with links to Modi मतलब अगबार कह रहा है कि नरेंदर मोदी जी का अदानी जी का रिष्टा है सवाल उठता है क्या रिष्टा है और यह जो agencies है CBI है ED है यह अदानी जी पर research क्यों नहीं कर रही है यह अदानी जी को interrogate क्यों नहीं कर रही है यह सवाल उठता है हिंदुस्तान का reputation line पे है G20 हो रहा है हम कहते हैं कि यहाँ पे level playing field है हिंदुस्तान transparent है यहाँ पे भरष्टाचार नहीं है और उन सब के सामने जब वो यहाँ आ रहे हैं उनके सामने यह उधारन है 1 billion dollars यहाँ से जा रहा है stock price inflate की जा रही है infrastructure और assets खरीदे जा रहे है जिसने investigation किया उसको अधानी जी ने मतलब अपनी company में नोकरी दे दी तो यह हिंदुस्तान की image को damage कर रहा है और इसलिए प्रधान मंत्री को एकदम action लेना चाहिए और कहना चाहिए कि हाँ हम JPC लागू करेंगे JPC को investigate करेगी और full scale investigation होगा अधानी जी का thank you झाल झाल